प्रियाम आपके साथ आमादमे पार्टी आपके प्रवक्ता सुरब भरत दोजने गुरुवार को लोकसभा चुनाओ के लिए कॉंग्रेस को एक ओफर दिया उन्होंने का कि अगर कॉंग्रेस पंजाब और दिल्ली में चुनाओ न लड़े तो आप भी मद्रप्रदेश और राजिस्तान में चुनाओ नहीं लड़ेगी आप मंत्रे ने का कि अगर सभी दल एक जूट नहीं हुए तो हो सकता है 2024 के बाद ही नहीं भाषबाद जिस सरसे विपक्ष को कुछलने में लगी है सामदाम दंभेद और उन पर EDCVI की च्छापे मारी हो रही है इसकी पूरी संभावना है कि अगर मोदी 2024 में फिर PM बने तो सविधान ही बदल देंगे वे डिक्लेयर कर देंगे कि मोदी जब तक जिन्दा है वे ही देश के राजा बने रहेंगे सौरब भरत द्वाज ने ये बाते एक प्रेस कॉंफरेंस में पत्रकारों के सवालों का जौब देते वे कही आप नेता से पूछा गया कि लोकसोबा चुनाओ के लिए विपक्ष एक जूट हो रहा है लेकिन अगर कॉंग्रेस और आप पंजाब दिली और राजिस्तान जैसे राज्यों में एक दूसरे के वोट काटेगी तो साथ आने का क्या फाइदा सौरब भरत द्वाज ने कॉंग्रेस पर आम आद्वी पार्टी से आइडिया और मेनिफेस्टों चोरी करने का अरोप लगाया आप मंतरी ने कहा कि जब हमने दिली में बिजली मुफ्त देनी का वादा किया तो कॉंग्रेस ने जम कर विरोध किया कॉंग्रेस नेता अजय मकान समयत पार्टी के तमाम नेताओं ने केजली वाल के इस आइडिया का मचाक तक उड़ाया था लेकिन बाद में कॉंग्रेस ने हिमाचल में फ्री बिजली और महिलाओं को मासिक भता देने जैसे आइडिया को कॉपी किया उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस में ना सिर्फ लिडर्शिप का क्रैसिस है बलकि आइडिया का भी क्रैसिस है देश की सबसे पुरानी पार्टी का लोगों से जुड़ा इस तरह से खतम हो गया है कि उन्हें पता तक नहीं जनता क्या चाहती है अब हरत यह है कि उन्हें देश की सबसे नई पार्टी से आईडिया चुराने पड़ सकते हैं हम कह सकते हैं कॉपी केट कॉंग्रेस सौरब भारत वास से पूछा गया कि आम आदमी पार्टी पर मुफ्त की रेवड़ी अबाटने का अरोप लगता है इस पर आप क्या कहेंगे जवाब में सौरब ने कहा क्या देश के लोगों को वेलफेर स्किम देना मुफ्त की रेवड़ी है या अरबपतियों का कर्ज माफ कर देना मुफ्त की रेवड़ी है इसका फैसला देश की जनता को करने दीजिए जितने पैसे में देश के करोड़ों लोगों को मुफ्त बिजली, पानी और यात्रा की सुईधा मिल सकती है उससे जादा कर्ज भाश्पा या पीए मोदी से दोस्ती रखने वाले अरबपतियों का माफ किया गया है ये सब आफ रिकॉर्ड है इसी के साथ बने रही है राजनमा टीवी के साथ दने बाद